अगर्व है बहार के मानीय मुख मंत्री जी है किया गया उसको भी हमने स्विकार कर लिया आसन की गरिमा को रखते हुए लेकिन कार सुची में कार सूची में जो परती जो उपस्ठापित करने काता परतिवेदन को उपस्ठापित क्यों नहीं किया गया वो उपस्ठापित होना चाहिए हमें गर्भ है बहार के मानिय मुख मंत्री जी भैस्टाचार में जीरो टोर्लेंज की बात करते हैं इसे समीति में रश्टाचार का अरोफ लगा है हम उसे में जो अध्यक्ष के चुनाव आउस पर आप लोगों के जो मतलब भावना है उसको व्यक्ष करने के लिए आप सूची में मत रही है इसलिए आउट अप सब्जेक्ष न जाया जाए यह मैं आपसे कहना जाए अध्यक्ष महोदाए यह आपके आशन से जुड़ा है यह आशन से जुड़ा है एक अध्यक्ष के आदेश को निरस्टरकार के दवों में किया जाए एक आशन को नीचे से अगर जो कोई डाइडेक्ष संदे आशन को कोई परभावित करे यह आशन का अफमान होगा अचन कभी परभावित होने वाला नहीं है कर्य कार्ज सूची में जो है उसके मतादिक ही कार्जवाही आज हो रही है करकी कार्ण सूची में चवते नंबर पर परतिवेदन था उसको भी आप उपस्थापित करें आसन की निर्पेट्ष्टा को दिखाएं और अध्रक्ष महुद है मैं तो संबैधानिक संस्था और संबैधानिक पद्पर बैठे लोगों का सम्मान करता हूँ मैं अमली नहीं उठाता मैं आज हमने कहा हम भी तो अध्रक्ष के लिए चुनाये थे लेकिन लोग जानते थे कि बहमत नहीं है, उसके बाद भी लोगों ने चुनाव करें, हमने सरसमती कराया और अध्यक्ष महोदाएं, आपसे यही आगरह करेंगे मुझे पूर्णी विस्वास है, मान्ये मुखमंत्री जी ने भी कहा कि आप इन से पहले के भी अनुभव लेके बैठे हैं और यह कितने बरे अनुभव की किताब बजार में नहीं मिलती है, अनुभव की किताब बजार में नहीं मिलती है दक्षमोद है अनभव के जीते जागते मुर्ति के रूप में आप बैठे हैं अपने अनभव से बुहार की गरिमा को बढ़ें बुहार को जो प्रादोर भरस्टाचार के दातावन से कलंकित हुआ है उससे मुक्ति के लिए सदन में एक नया दातावन बढ़ाएं अउस प्रतिवेदन को सदन के कर्यवाही को चलाने में सकारात्मक भूमिका आपकी होनी चाहिए ना के ना कारात्मक अजाओंगा अब अस्थान गरहन करें अब धर्चम होदाएं आपके आदेश का आप